तो योद्धाओं, जब आप किसी बड़े लक्ष्य की प्राप्ति करने के लिए खड़े होते हो तो आप ये मानो कि आपके लिए वो तपस्या की घड़ी है। आपको तपस्या करना पड़ेगा तभी आपको वो लक्ष्य मिलेगी। और तपस्या कभी भी खुशी खुशी नहीं की जा सकती। तपस्या करने समय आपको दुख हो सकता है, आपकी बाधा आ सकते हैं, आपकी तपस्या को रोकने वाले लोग आ सकते हैं, लेकिन आप रेगुलरली बिना कुछ प्रभावित हुए, आसपास के लोगों से प्रभावित हुए आप तपस्या करते हैं तो निरंतर आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति की ओर बढ़ते जाते हैं। यही तपस्या की घड़ी है आपकी। आप तपस्या कर रहे हैं, ये मत उम्मीद करिए कि यहाँ पे आपको खुशी मिलेगी, आपको दुख मिलेगा, बाधा आएंगी, लेकिन आपको आगे बढ़ते रहना है और तपस्या करते रहना है और डेली टारगेट को पूरा करते रहना है। हम लोग केमिस्ट्री में तीन यूनिट पढ़ भी लिए, नोट्स भी बना लिए और लिख भी लिए। चौथा यूनिट आज आपका नॉन मेटल जो है, अधातु टॉपिक है, तीन चार पेज का है, उसको पढ़िए। कल आपने मैथ्स में अनुपात समानुपात, रेशियो एंड प्रोपोर्शनल के बारे में आपने प्रैक्टिस किया होगा, आज क्वेश्चन मिलेंगे, उसकी प्रैक्टिस करिए और प्रैक्टिस टेस्ट भी करिए। मैथ्स का दो टॉपिक हो जाएगा और आपका केमिस्ट्री का चीज़ चल रहा है। आप इंग्लिश में जो मैंने फिफ्टी रूल्स तक आपको रोक रखा है, तो फिफ्टी रूल्स तक आप प्रयास करें कि अभी यहाँ तक रुक जाएं। तीन चार दिन से मैं रूल्स इंग्लिश का नहीं बढ़ा रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे। इसका मतलब ये था कि जो छूट गया है उसको कम उसको कंपेंसेट करिए और पचास रूल तक अपने आप को लेके आइए। पी डब्ल्यू ओनली एस आप देख ही रहे हैं, अच्छे अच्छे कंटेंट आ ही रहे हैं और daily current affair crazy जी के ट्रिक से कर रहे हैं। क्रेजी जी के ट्रिक के करंट अफेयर को लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर समय ज़्यादा ले रहा है तो उसको स्किप कर देना, समय बचता है तभी उसको लिखने पे जाना। लेकिन उसमें जब लिख रहे हो तो अब वो वेस्ट बंगाल के डीजीपी कौन बने ये हमारे लिए रिलेवेंट नहीं है। मणिपुर के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बने ये भी हमारे लिए रिलेवेंट नहीं है। तो जो चीज़ जो चीज़ें हमारे लिए रिलेवेंट नहीं है उस चीज़ों को लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। तो आपको लिखते समय भी ये इंपॉर्टेंट होना चाहिए कि हमारे स्टेट पॉइंट ऑफ व्यू और नेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हमारे लिए रिलेवेंट है, उसी पॉइंट को ही आप लिखो, सब कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। हिंदी में आप लोग विलोम शब्द के फिफ्टी परसेंट कल रिवीजन किया था, आज फिर फिफ्टी परसेंट को रिवीजन करो और विलोम शब्द को आज हम लोग इसमें ख़त्म करने की चेष्टा रखते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के लिए हम लोग दो दो पेज करके आज टोटल छः पेज तक पहुंच गए हैं और दो पेज के मैंने क्वेश्चन पूछे, आज दो पेज और क्वेश्चन पूछूंगा, चार पेज के क्वेश्चन मेरे हो जाएंगे, छः पेज आप पढ़ के रखेंगे आज तक, कल फिर दो क्वेश्चन के दो पेज के पूछूंगा। पहला क्वेश्चन, पहला पेज से लिखना आप, जो व्यवहार में न लाया गया हो, जो इस लोक में संभव न हो, जो व्यक्ति विदेश में रहता हो, जो बिना मांगे मिल जाए, जो इधर उधर से घूमता फिरता आ जाए, आशा से बहुत अधिक, अकस्मात या एकाएक घटित होने वाला, जिस पर आक्रमण हो, जो मृत्यु के समीप हो, इंद्रियों को वश में रखने वाला, किसी घटना या कालक्रम से लिया गया वृत्त, उत्तर और पूर्व के बीच की दिशा, जो ऊपर कहा गया हो, पर्वत के नीचे तलहटी के पास की भूमि, सूर्योदय के पूर्व का समय, जो भूमि उपजाऊ हो, ऊपर की ओर उछाला या फेंका गया, जिसने अपना ऋण पूरा चुका दिया हो, जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो, जिसका संबंध उपन्यास से हो, किए गए उपकार को मानने वाला, किए गए उपकार को न मानने वाला, लाल कमल, किसी वस्तु को देखने अथवा सुनने की प्रबल इच्छा, फूल जो अभी खिला ना हो, जिस लकड़ी, जिस लड़की का विवाह न हुआ हो, ठीक अपने क्रम में आया हुआ, जहाँ पृथ्वी और आकाश मिलते दिखाई देते हैं, जिसका हाथ बहुत तेज चलता हो, जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो। तो ये हिंदी का कुछ क्वेश्चन थे, ये आप करेंगे। उसके बाद हम लोग कर रहे हैं क्या, पी डब्ल्यू एन एस में कल एक आर्टिकल आया था क्या, आ, मनी बिल के ऊपर, वित्त विद धन विधेयक के ऊपर एक कंटेंट आया था कि उसमें आ, उसमें बोला गया है कि अब सुप्रीम कोर्ट स्क्रूटनी करेगा कि कौन सी ये जो प्रोविज़न है इसको मनी बिल के थ्रू इंट्रोड्यूस किया गया था, ये सही है कि गलत है। एक्चुअली होता क्या है, मनी बिल को राज्यसभा में कम पावर होते हैं, राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं होता, ये बोल सकते हो। चौदह दिन तक उसको पास भेज देते हैं, देखना है देखो, नहीं देखना है मत देखो, पास करोगे तो ठीक, नहीं करोगे तो भी हम पास कर लेंगे। तो अगर गवर्नमेंट के पास राज्यसभा में मेजोरिटी नहीं होती है तो वहाँ पे उसको समर्थन नहीं मिलेगा और बिल पास नहीं होगा। तो क्या करती है गवर्नमेंट, किसी बिल को मनी बिल इंट्रोड्यूस करती है और राज्यसभा को स्किप कर देती है, लोकसभा में मेजोरिटी है और आपने पास कर दिया विधेयक। ये सारी चीज़ें मनी बिल के साथ होती हैं। ये चीज़ें अभी करंट अफेयर में चल रहा है। तो आप एक क्वेश्चन लिखेंगे कि मनी बिल क्या होता है, इसके क्या विशेषताएं हैं, राज्यसभा में राज्यसभा को मनी बिल से संबंधित क्या प्रावधान, क्या शक्तियां हैं, राज्यसभा को और राष्ट्रपति को इस संबंध में क्या शक्तियां हैं। तो ये एक कुछ क्वेश्चन होंगे। फिर आप जब आंसर लिखने जाओगे तो इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इसी टॉपिक से लगभग पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव ही क्वेश्चन बनेगा कि मनी बिल कौन से आर्टिकल में है, तो एक सौ दस। आप आंसर के पहला स्टेटमेंट में ही लिखोगे, संविधान के अनुच्छेद एक सौ दस में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है जिसके अनुसार, पहला लिखोगे उसमें क्या, टैक्स से प्रो, टैक्स प्रोविज़न, कर से संबंधित कुछ प्रावधान। दूसरा है केंद्रीय सरकार द्वारा उधार लिए गए धन का विनियमन, सेंट्रल गवर्नमेंट जो क्रेडिट लेती है उसके मनी से कुछ रेगुलेशन से प्रावधान होता है। थर्ड लिखोगे भारत के संचित निधि या आकस्मिकता निधि से संबंधित कुछ प्रावधान, कंसोलिडेटेड फंड और कंटिजेंसी फंड से संबंधित कुछ प्रोविज़न आप बताओगे। फिर आप लिखोगे उसमें कुछ और लक्ष्मीकांत की बुक से पढ़ के अगर आपको कुछ और लिखना हो तो लिख सकते हो, लेकिन अगर स्पेस लिमिटेड है तो इतना ही लिखो। उसके बाद आप लिखोगे कि मनी बिल या धन विधेयक से संबंध में इसका कुछ महत्व है। महत्व आप हेडिंग दोगे अगर तो लिख सकते हो। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा के अध्यक्ष का निर्णय अंतिम निर्णय होता है। उसके निर्णय को किसी न्यायालय, संसद, राष्ट्रपति द्वारा चुनौती नहीं दी जा सकती। अगर कोई विधेयक को अगर लोकसभा का स्पीकर बोल दिया कि ये मनी बिल है, उसमें लिख दिया कि ये मनी बिल है, तो उसको आप किसी भी न्यायालय में किसी के पास भी चुनौती नहीं दे सकते, वो मनी बिल ही होगा। लेकिन अभी क्या हो रहा है, न्यायालय इस पर देखेगा, परीक्षा करेगा कि ये मनी बिल के रूप में प्रोड्यूस किया गया था, ये सही है कि नहीं है। लेकिन ये अलग चीज़ हो रहा है, पता नहीं इसमें कौन से प्रोविज़न के तहत उसको समीक्षा की जा रही है, लेकिन इसको मनी बिल को सुप्रीम कोर्ट में या किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। ये स्टेटमेंट है और ये हमेशा सही होगा, ये ऑब्जेक्टिव में भी बन सकता है। और जब मनी बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है तो राष्ट्रपति जो प्रेसिडेंट होते हैं उनसे पहले परमिशन लिया जाता है कि हम लोग ये मनी बिल को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, आप परमिशन दीजिए। जब राष्ट्रपति परमिशन देते हैं उसके बाद उसको लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता मनी बिल को। तो मनी बिल के संबंधित एक और क्वेश्चन बन सकता है कि लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है या फिर राज्य राज्यसभा में भी प्रस्तुत किया जा सकता है। तो स्टेटमेंट दो गलत हो जाएगा, राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, इसको सिर्फ लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। और इसको म, म, इसको सरकारी विधेयक भी बोलते हैं, गवर्नमेंट बिल भी बोला जाता है। कैसे? क्योंकि उसको गवर्नमेंट बिल सरकारी विधेयक बोलते हैं, जिसको मंत्री मिनिस्टर प्रस्तुत करते हैं उसको सरकारी विधेयक बोलते हैं। तो मनी बिल को हमेशा सरकारी विधेयक बोलते हैं क्योंकि इसको मंत्री ही इंट्रोड्यूस करते हैं। ये एक स्टेटमेंट हो गया, ये भी ऑब्जेक्टिव में बन सकता है। लोकसभा में पारित होने के उपरांत राज्यसभा में इसको भेजा जाता है और राज्यसभा को इस विधेयक से संबंधित कुछ सीमित सीमित अधिकार दिए गए हैं। उसको चौदह दिन के भीतर अपनी स्वीकृति देनी होती है। चौदह दिन तक वो राज्यसभा धन विधेयक को रख सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। तो चौदह दिन के भीतर उसको अपनी स्वीकृति देनी होती है, अन्यथा राज्यसभा द्वारा वो पारित समझा जाता है। लोकसभा के लिए यह आवश्यक नहीं होता कि वह राज्यसभा की सिफारिशों को स्वीकार करे, ये भी एक स्टेटमेंट हो सकता है। यदि लोकसभा किसी प्रकार की सिफारिश को मान लेती है तो फिर इस संशोधित विधेयक को दोनों सदनों द्वारा संयुक्त रूप से पारित समझा जाता है। लेकिन यदि लोकसभा किसी प्रकार की सिफारिश को नहीं मानती है तो फिर इसे मूल रूप से दोनों सदनों द्वारा संयुक्त रूप से पारित समझा जाता है। यदि राज्यसभा इस विधेयक को चौदह दिन तक वापस नहीं करती है तो वह दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाएगा। धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा की शक्ति काफ़ी सीमित है। दूसरी ओर साधारण विधेयक के मामले में दोनों सदनों की शक्ति समान होती है। उसके बाद आप लिखोगे राष्ट्रपति की शक्ति या राष्ट्रपति की वीटो शक्ति धन विधेयक के संबंध में। अब एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन गया क्या कि राष्ट्रपति धन विधेयक के संबंध में उसको कौन कौन से वीटो पावर हैं। तो वीटो पावर क्या क्या होता है राष्ट्रपति प्रेसिडेंट का? पहला, अगर उसके पास विधेयक गया तो क्या करेगा वो, स्वीकृति दे देगा, परमिशन दे दिया कि हाँ ये पास हो गया और साइन कर दिए। दूसरा क्या हो सकता है, उसको अपने पास सुरक्षित रख लिए, वीटो पावर कर लिए। तीसरा क्या हो सकता है, उसको पुनर्विचार के लिए, रिव्यू के लिए आपको फिर से संसद को वापस भेज दिया जा सकता है। ये कुछ वीटो होते हैं प्रेसिडेंट के, लेकिन धन विधेयक के संबंध में दो ही वीटो हैं। तो अगर स्टेटमेंट आपको मिला कि उसको स्वीकृति दे सकते हैं, हाँ सही दे सकते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, उसको पुनः उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, नहीं भेज सकते, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। उसको अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं, हाँ रख सकते हैं। तो उसको पुनर्विचार के लिए प्रेसिडेंट नहीं भेज सकते, ये चीज़ होता है मनी बिल में। तो ये सारी चीज़ें आप लक्ष्मीकांत से पढ़िए और एक आंसर को लिखिए। जैसे मैंने आपको बताया कि करंट अफेयर से संबंधित जब भी कोई इशू आता है तो हम लोग उसको अपने अलग से कॉपी बनाएंगे और मेंस पर्सपेक्टिव से और प्री, प्री, प्री के भी पर्सपेक्टिव से उसके कंटेंट को हम लोग लिखेंगे, पढ़ेंगे और इस तरीके से हम लोग एक स्टेज और ऊपर होते जाएंगे। ये डिफ्रेंशिएट करेगा आप लोग को दूसरों एस्पिरेंट से और आप बाकियों से काफ़ी आगे रहेंगे। उसके बाद आप वित्त विधेयक को भी थोड़ा सा पढ़ेंगे। वित्त विधेयक क्या होता है, फाइनेंस बिल। ये फाइनेंस बिल कितने प्रकार के होते हैं, अगर एक ऑब्जेक्टिव बना तो क्या, तीन प्रकार के। एक होता है मनी बिल, दूसरा वित्त विधेयक प्रकार एक, वित्त विधेयक प्रकार दो। मनी बिल कौन से आर्टिकल में, 110 में। वित्त विधेयक प्रकार एक कौन से आर्टिकल में, 117 एक। वित्त विधेयक दो, 117 तीन। ये तीन प्रकार के वित्त विधेयक हैं। तो वित्त विधेयक के अंदर कौन आ गया, धन विधेयक। तो आप क्या स्टेटमेंट बना सकते हो, सभी मनी बिल फाइनेंस बिल होते हैं, लेकिन सभी फाइनेंस बिल मनी बिल नहीं होते हैं। ये आप एक स्टेटमेंट बना के आप आंसर लिख सकते हो। तो ये रहा आपका मनी बिल से संबंधित कुछ प्रावधान, और ये हम लोग कंटिन्यू आप लोग लिखो और बाकी चीज़ें फिर हम लोग करेंगे। और मोटिवेटेड रूप से आप तपस्या करते रहिए, सफलता एक दिन ज़रूर मिलेगी और लगातार मेहनत करना पड़ेगा इसके लिए। फिर मिलेंगे कल नए टारगेट के साथ। आज के लिए thank you.